नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं Bihar si mains का हिंदी का प्रैक्टिस सेट, जो कि आज हम प्रैक्टिस सेट नंबर चार लेकर आए हैं। इससे पहले दोस्तों हम तीन प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो है रहमान सर का विद्यासागर का बुक से है। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट था कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसे सब्सक्राइब कर लें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। दोस्तों इससे पहले हम एडुटेरिया वॉल्यूम टू का जीके जीएस का अठारह प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। और दोस्तों एडुटेरिया का दो हिंदी का भी प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं और अभी करंट अफेयर्स एडुटेरिया का प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं, जिसमें हम तीन प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं। उसे भी अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का हिंदी का प्रैक्टिस सेट। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, कह रहा है कि प्रश्न संख्या एक से दस कह रहा है कि निम्न शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है कि लघु का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लघु का विलोम शब्द गुरु हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, विग्रह का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विग्रह का विलोम शब्द संधि हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि संकीर्ण का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा तीन का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि संकीर्ण का विलोम शब्द विस्तीर्ण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि साधु का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, असाधु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है कि सापेक्ष का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निरपेक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ऐच्छिक का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनिवार्य। ऐच्छिक का विलोम शब्द अनिवार्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है कि महात्मा का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सात का ऑप्शन नंबर सी, दुरात्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि कुल्टा का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रति पतिव्रता। कुल्टा का विलोम शब्द पतिव्रता हो जाएगा, option number A right answer. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि गौण का विलोम शब्द क्या होगा। तो गौण का विलोम शब्द आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मुख्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है कि कृतज्ञ का विलोम शब्द क्या होगा। तो कृतज्ञ का विलोम शब्द आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी में जोड़ दे रहा है, कृतज्ञ जो है यही आपका कृतज्ञ का विलोम शब्द हो जाएगा।
अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह से पंद्रह में क्या कह रहा है। तो ग्यारह से पंद्रह में कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों में शुद्ध वर्तनी का विकल्प कौन सा है। तो चलिए देखते हैं शुद्ध कौन है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में श्रृंखला दे रहा है, तो इसमें आपका ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी में जो श्रृंखला दिया है यह आपका शुद्ध वर्तनी का विकल्प हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह में आपको शुद्ध वर्तनी को देखना है कि कौन शुद्ध वर्तनी है। तो बारह का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो पुनरुत्थान दे रहा है यह आपका शुद्ध वर्तनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि वांछनीय का सही शुद्ध वर्तनी क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वांछनीय दिया हुआ है, यह आपका शुद्ध वर्तनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, विश्वास, विश्वास का शुद्ध वर्तनी क्या होगा। चौदह नंबर में कह रहा है कि विश्वास का शुद्ध वर्तनी बताएं। तो विश्वास का शुद्ध वर्तनी आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी में जो दे रहा है विश्वास, ये आपका शुद्ध वर्तनी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि बहिष्कार का शुद्ध वर्तनी क्या होगा। तो पंद्रह का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आपका जो बहिष्कार दिया हुआ है यह शुद्ध वर्तनी है। नेक्स्ट देखते हैं सोलह में क्या कह रहा है। सोलह में कह रहा है कि परिस्थिति का सही वर्तनी क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बी, माफ कीजिएगा ऑप्शन नंबर बी में जो दे रहा है परिस्थिति, ये आपका शुद्ध वर्तनी है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह में क्या कर रहा है, स्वास्थ्य का शुद्ध वर्तनी क्या होगा। तो सत्रह का हो जाएगा आपका स्वास्थ्य का शुद्ध वर्तनी, ऑप्शन नंबर ए में जो दिया है स्वास्थ्य आपका शुद्ध वर्तनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह कह रहा है कि राष्ट्रीय का शुद्ध वर्तनी क्या होगा। तो इसका right answer option number C हो जाएगा, जो सी में राष्ट्रीय दिया हुआ है आपका सही है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है कि उल्लंघन का शुद्ध वर्तनी क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर डी में जो दे रहा है उल्लंघन, यह आपका शुद्ध वर्तनी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है कि स्वर्गीय का शुद्ध वर्तनी क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए में जो स्वर्गीय दिया हुआ है यह आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है कि निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। तो इक्कीस से तीस तक में है, देख लेते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कह रहा है कि पशु के ढंग का, तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पशु के ढंग का को हम लोग पार्श्विक कहेंगे। Option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद ऑप्शन नंबर बाईस कह रहा है, क्वेश्चन नंबर बाईस, माफ कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर बाईस कह रहा है कि जिस जमीन में कुछ पैदा ना होता हो उसको हम लोग क्या कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बाईस का ऑप्शन नंबर ए ऊसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेईस कह रहा है कि किसी गूढ़ विषय की बृहद टीका को हम लोग एक शब्दों में क्या कहेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उसको हम लोग भाष्य कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कह रहा है कि किसी बात को बढ़ा चढ़ा कर कहना को हम लोग एक शब्दों में क्या कहेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अतिशयोक्ति। किसी बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना को हम लोग अतिशयोक्ति कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कह रहा है कि जिसका जन्म निम्न वर्ण में हुआ हो उसको हम लोग एक शब्द में क्या कहेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस का ऑप्शन नंबर डी, उसको हम लोग अत्यंज कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहा है कि मूल कथा में आने वाला प्रसंग को हम लोग एक शब्दों में क्या कहेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंत कथा। मूल कथा में आने वाले प्रसंग को हम लोग अंत कथा कहेंगे। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो ट्वेंटी सेवन कह रहा है कि पर्वत के नीचे तलहटी की भूमि को हम लोग एक शब्द में क्या कहेंगे? तो ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपत्यका। पर्वत के नीचे तलहटी की भूमि को हम लोग उपत्यका कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस कह रहा है कि रंगमंच पर पर्दे के पीछे के स्थान को हम लोग एक शब्द में क्या कहेंगे? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर ए, उसको हम लोग नेपथ्य कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर उनतीस कह रहा है कि टूटे फूटे पदार्थ के बचे टुकड़े, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 29 का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि भग्नावशेष। टूटे फूटे पदार्थ के बचे टुकड़े भग्नावशेष कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी कह रहा है कि पर पुरुष से प्रेम करने वाली स्त्री को हम लोग एक शब्द में क्या कहेंगे? तो थर्टी का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, परकिया। पर पुरुष से प्रेम करने वाली स्त्री को हम लोग परकिया कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, थर्टी वन का पहचान करना है कि तत्सम शब्द है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रत्यभिज्ञान जो है, प्रत्ययभिज्ञान, प्रत्ययभिज्ञान जो है ऑप्शन ए जो दे रहा है यह आपका तत्सम शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी टू, थर्टी टू कह रहा है कि आपका प्रभुत्व का तद्भव शब्द है, तो थर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पहुंच जो है यह प्रभुत्व का तद्भव शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कह रहा है कि बहनोई शब्द का तत्सम है, तो इसका राइट आंसर थर्टी थ्री का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भगिनीपति। बहनोई शब्द का तत्सम है भगिनीपति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कह रहा है कि बत्तीस शब्द का तत्सम है, तो थर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वर्तिका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन शब्द तद्भव है? तो थर्टी फाइव का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भौरा जो है यह आपका तद्भव है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी सिक्स कह रहा है कि वृश्चक, वृश्चक शब्द का तद्भव रूप है। तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिच्छू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बखान शब्द का तत्सम है। तो थर्टी सेवन का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी व्याख्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वत्स, वत्स, वत्स शब्द है। तो थर्टी एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तत्सम। यह थर्टी नाइन कह रहा है कि यह तत्सम रूप है, यह का तत्सम रूप है। तो थर्टी नाइन का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यस, यह का तत्सम रूप है यस। थर्टी नाइन का बी हो जाएगा। फोर्टी कह रहा है कि यहाँ, यहाँ शब्द का तत्सम है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अत्र जो है यहाँ शब्द का तत्सम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से, माफ कीजिएगा, निम्न में से कौन सही नहीं है। तो फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा, छोटा कर देते हैं, फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा कि ए हो जाएगा। कह रहा है कि अवयव और क्रिया विशेषण में कोई अंतर नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, फोर्टी टू कह रहा है कि वह लाचार है क्योंकि वह विकलांग है, इस वाक्य में कौन सा अवयव है। तो फोर्टी टू का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी समुच्चय बोधक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, फोर्टी थ्री कह रहा है आपका, फोर्टी थ्री कह रहा है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं है। तो फोर्टी थ्री का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आम मीठा है, इसमें क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर्टी फोर कह रहा है कि जिस शब्द से क्रिया के होने का समय निर्धारित हो उसे कहते हैं। तो फोर्टी फोर का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी काल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, फोर्टी फाइव कह रहा है कि निम्न में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का अशुद्ध प्रयोग हुआ है। तो फोर्टी फाइव का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वह चुपचाप से चला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, फोर्टी सिक्स कह रहा है कि वह कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है। तो फोर्टी सिक्स का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तेज जो है यह आपका क्रिया विशेषण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा फोर्टी सेवन। फोर्टी सेवन कह रहा है कि निम्न में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण अशुद्ध रूप से प्रयुक्त है। तो फोर्टी सेवन का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मानसिक दासता सदा काल से चली आ रही है, इसी में आपका क्रिया विशेषण अशुद्ध रूप से प्रयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट कह रहा है कि सीता पानी पीती है, इस वाक्य में वाच्य का कौन सा रूप प्रयुक्त है? तो 48 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कर्मवाच्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि उससे पढ़ा ही नहीं जाता, इस वाक्य में वाच्य का कौन सा रूप प्रयुक्त है? तो 49 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भाववाच्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा अवयव का भेद नहीं है? तो 50 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गुणवाचक अवयव जो है इस आ, कौन सा अवयव का भेद नहीं है? तो गुणवाचक अवयव जो है वह आपका अवयव का भेद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 51 कि सोना शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो 51 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कह रहा है कि राजा शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो 52 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भूप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कह रहा है कि गृह शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो 53 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सदन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि रेणु शब्द किसका पर्यायवाची है? तो 54 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी धूल जो है वह रेणु शब्द का पर्यायवाची है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 55 की केसरी किसका पर्यायवाची शब्द है? तो 55 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सिंह जो है यह केसरी का पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि मोर का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन नहीं है? तो 56 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अरुण शिखा जो है यह आपका मोर का पर्यायवाची नहीं है, मयूर है, कलापी है और सिखी है, यह मोर का पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कह रहा है 57 कि पुष्कर किस शब्द का पर्यायवाची है? तो 57 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कमल जो है वह पुष्कर शब्द का पर्यायवाची है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 58 का रहा है कि कौन सा शब्द पत्थर का पर्यायवाची नहीं है? तो 58 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तारक जो है पत्थर का पर्यायवाची नहीं है, प्रस्तर है, पाषाण है और शैल जो है यह आपका तारक का पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि यातुधान किस शब्द का पर्यायवाची है? तो 59 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि दानव जो है आपका यातुधान शब्द का पर्यायवाची है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि सरवरी, यामिनी तथा रजनी शब्द किसके पर्यायवाची है? तो 60 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी रात, रात का पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 61 आपको मुहावरा दिया हुआ है। मुहावरा कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं। का बरखा जब कृषि सुखाने, तो 61 का राइट आंसर करना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी काम बिगड़ने पर सहायता व्यर्थ है।
62 देखते हैं। 62 कह रहा है कि सर्वनामों की कुल संख्या है, तो 62 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 11। सर्वनामों की कुल संख्या 11 है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 63 कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, उगल देना। तो 63 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सच बोलना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 64 कह रहा है कि भाववाच्य का भाववाच्य की क्रिया। तो 64 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रायः स्वतंत्र रहती है, यह भाववाच्य की क्रिया है। 64। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताना है, कान का कच्चा। तो 65 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि किसी की निंदा सुनकर उस पर शीघ्र विश्वास कर लेना। किसी की निंदा सुनकर किसी की निंदा सुनकर उस पर उस पर शीघ्र विश्वास कर लेना कान का कच्चा होना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, कोयले की दलाली में काले हाथ। तो 66 का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बुरे कार्य का बुरा फल। 66 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बुरे कार्य का बुरा फल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा 67 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, कान पकड़ना। तो 67 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भूल स्वीकार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 68 कह रहा है कि कर्मवाच्य की क्रियापद का लिंग वचन होता है। तो 68 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्रमानुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काल के मुख्यतः डैश भेद हैं। तो 69 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तीन भेद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, लोहा मानना। तो 70 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, श्रेष्ठता श्रेष्ठता स्वीकारना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, जहर का घूंट पीना। तो 71 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अपमान सहना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कृतवाच्य की क्रिया का लिंग निर्भर करता है। तो 72 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कर्ता के लिंग पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताइए, यानी कि दूर के ढोल सुहावने लगना, इसका राइट आंसर करना है। तो 73 का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, कह रहा है कि अनदेखी वस्तु अनदेखी वस्तु माना, दूर के ढोल सुहावने लगना, अनदेखी वस्तु माना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि विशेषण पद के परिचय में अनिवार्य है। तो 74 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी भेद, लिंग, वचन, अवस्था, विशेष, ये आपके विशेषण पद के परिचय में अनिवार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, आंखें का काजल चुराना। तो 75 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी में जो दे रहा है, यानी कि सामने की वस्तु चुरा लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि इनमें से किस वाक्य को क्रिया, इनमें से किस वाक्य को क्रिया स्वतंत्र नहीं है। तो 76 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उस मजदूर से काम किया नहीं जाता, यह आपका वाक्य के क्रिया स्वतंत्र नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कि दिए गए दिए गए मुहावरे का अर्थ बताना है कि अपनी करनी पार उतरनी, यानी कि 77 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अपने करने से ही कार्य पूरा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन 78 कह रहा है कि मैं आ, मैं आप चला जाऊंगा, इस वाक्य में आप कौन सा सर्वनाम है। तो 78 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निजवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, कह रहा है 79 कि ताजमहल बहुत ही सुंदर है, यह कैसा वाक्य है। तो 79 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह विस्मय, यह विष विषमयार्थक शब्द है, यह विषमयार्थक शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, यानी कि पल्ला छुड़ाना। तो 80 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि छुटकारा पाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 81, 81 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, यानी कि आंख लगना। तो 81 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नींद आना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, यानी कि मुंह की खाना। तो 82 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पराजित होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कह रहा है कि कभी का संधि विच्छेद होगा। तो 83 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि कब प्लस ही बराबर कभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 84 कह रहा है कि वह खाता होगा डैश इस वाक्य की क्रिया किस काल की है। तो 84 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि संदिग्ध वर्तमान काल है। वह खाता होगा डैश इस वाक्य की क्रिया किस काल की है, तो संदिग्ध वर्तमान काल की है। 84 का राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है कि दिए गए रेखांकित शब्द का शुद्ध शब्द छांटिए। तो 85 का राइट आंसर आपका छांटना है, तो एटी, 85 छांटिए तो रसखान प्रभुति कवि हिंदी साहित्य में कम ही है। तो 85 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि प्रभुति जो है यह आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 86 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, उठ जाना, यानी कि 86 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मर जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 87 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं, यानी कि किनारा करना। तो 87 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अलग हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 88 कह रहा है कि स्व स्व प्लस ग यह डैश संधि का उदाहरण है। तो 88 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह विसर्ग संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 89 कह रहा है कि जो शब्द किसी संज्ञा की विशेषता बताएं वह है। तो 89 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वह विशेषण है। 19 कह रहा है कि अनिश्चित अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण का उदाहरण है। तो 19 का राइट राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उस गली में अनेक सांप रहते हैं, यह अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 91 कह रहा है कि बीते हुए समय से किस काल का बोध होता है। तो 91 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भूतकाल का बोध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 92 कह रहा है कि पवित्रता से विशेषण बनेगा। तो 92 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पवित्र बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 93 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताइए कि आ बैल मुझे मार। तो 93 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जानबूझकर मुसीबत में पड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 94 कह रहा है कि कौन सा वाक्य शुद्ध है। तो 94 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि श्री भूषण जी के अनेक काम है, यह आपका वाक्य जो दिया हुआ है शुद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 95 कह रहा है कि अग्नि शब्द डैश से बना है। तो इसका राइट आंसर 95 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अग्नि, इसी शब्द से अग्नि शब्द जो है यह अग्नि से बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताना है कि आंख का पानी ढलना। तो 96 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि निर्लज हो जाना। 97 नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 97 97 कह रहा है कि वाक्य का विधेय होता है, वाक्य का विधेय होता है। तो 97 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वाक्य की क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 98 कह रहा है कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताइए, आग में घी डालना। तो 98 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, किसी के क्रोध को भड़काना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है कि मैं देख रहा था शांत सरोवर और उसमें तैरता हुआ हंस, इस वाक्य में तैरता हुआ हंस क्या है। तो 99 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वह पदबंध है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और अंतिम क्वेश्चन आज का हो जाएगा कि दिए गए मुहावरे का अर्थ बताएं। तो कुर्सी तोड़ना, तो हंड्रेड का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मेहनत न करना। तो दोस्तों यह थे Bihar si mains का हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर चार। इससे पहले दोस्तों हम तीन प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों हम एडिटोरिया का करंट अफेयर्स भी करा रहे हैं, उसमें भी हम तीन प्रैक्टिस करा चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट था कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इसे सब्सक्राइब कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।